किसी TV DEBATE में शामिल नहीं होगी कांग्रेस। TV DEBATE का कांग्रेस ने किया बहिष्कार, किसी भी TV DEBATE में शामिल नहीं होगी कांग्रेस। रणदीप सुरजेवाला ने प्रवक्ताओं पर रोक लगाई है। अगले एक माह तक डिबेट से दूरी बनाए रखेगी कांग्रेस। कांग्रेस ने तय किया है वो एक महीने तक अपने किसी भी प्रवक्ता को TV DEBATE में नहीं भेजेगी। सभी समाचार चैनलों के संपादक को निवेदन है कि वो अपने किसी डिबेट में कांग्रेस प्रतिनिधियों को ना बुलाएँ। बड़ी खबर, इससे पहले आपको याद होगा लोकसभा चुनाव 2019 के जब परिणाम आए उसके बाद सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी कुछ इसी तरह का फैसला लिया था। और अब देखिए ये ट्वीट करके कांग्रेस ने तय किया है वो अगले एक महीने तक अपने किसी प्रवक्ता को TV DEBATE में नहीं भेजेगी। रणदीप सुरजेवाला प्रवक्ता जो है कांग्रेस के, उन्होंने लिखा है सभी समाचार चैनलों के संपादक को निवेदन है कि वो अपने किसी डिबेट में कांग्रेस प्रतिनिधियों को ना बुलाए। तो बड़ी खबर है इस वक्त की, जहाँ पर किसी भी TV DEBATE में शामिल नहीं होंगे कांग्रेस प्रवक्ता एक माह तक के लिए कम से कम। रणदीप सुरजेवाला ने अपने ट्वीट के जरिए ये क्लियर कर दिया है। बड़ी खबर है। और आप देखिए जैसे ही लोकसभा चुनाव 2019 के नतीजे आए थे, सबसे पहले सपा ने इस तरह का डिसीजन लिया था जब प्रवक्ताओं पर रोक लगाई थी। और हमारे साथ इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए Delhi से हमारे संवाददाता अवैस उस्मानी जुड़ गए हैं। अवैस, बड़ी खबर आ रही है जहाँ रणदीप सुरजेवाला ने ऑफिशियली ये कहा है कि प्रवक्ताओं पर रोक लगेगी, कब तक रहेगी, क्या कुछ अपडेट है आपके पास, पूरी खबर बताएँ।
जी बिल्कुल देखिए जी बिल्कुल देखिए एक बहुत बड़ी खबर कांग्रेस पार्टी की तरफ से आ रही है। कांग्रेस में जिस तरह का घमासान चल रहा है अध्यक्ष पद को लेकर, अभी यही नहीं तय पा रहा कि कांग्रेस किसके अंडर में काम करेगी। ऐसे में कांग्रेस ने ये फैसला लिया है कि एक महीने तक कांग्रेस का कोई भी प्रवक्ता जो है वो किसी भी तरह की चैनल डिबेट पे या, या किसी भी न्यूज़पेपर को किसी भी तरह का कोई इंटरव्यू जो है वो नहीं देगा। तो फिलहाल एक महीने तक जो है वो कांग्रेस ने अपने प्रवक्ताओं को ऊपर रोक लगाई है। टीवी चैनलों के संपादकों से अनुरोध किया गया है कि वो किसी भी कांग्रेस प्रवक्ता को जो है वो अपने चैनल में डिबेट में ना बुलाएँ, क्योंकि अभी लोकसभा चुनाव में जिस तरह की बड़ी हार हुई है उसके बाद से कांग्रेस को अपना पक्ष क्या रखना है, किस तरह से अपनी रणनीति तय करनी है, वो ये भी तय, दिशा नहीं तय कर पा रही। तो इस वजह से भी हो सकता है कि ये कदम उठाया गया। और दूसरी बात, जिस तरह से कांग्रेस में अभी घमासान मचा हुआ है, चाहे वो प्रदेश प्रवक्ताओं हों या फिर प्रदेश अध्यक्ष हों या फिर कांग्रेस के अध्यक्ष हों, वो लगातार इस तरह से इस्तीफे की मांग हो रही है और इस्तीफा लगातार कांग्रेस दफ्तर में पहुँच रहे हैं। उसको देखते हुए भी कांग्रेस में खलबली मची हुई है। पूरी कांग्रेस में समझ में नहीं आ रहा कि कांग्रेस किस तरह से जो है वो अपनी रणनीति तय करे और किस तरह से जवाबदेही तय करे जनता के सामने आके। तो ऐसे में ये एक निर्णय लिया गया है कांग्रेस की तरफ से कि वो जितने भी प्रवक्ता हैं वो अभी आज से।
बने रहिए आप हमारे साथ अवैस, आगे भी आपसे बात करेंगे। और इसी बीच शामली से बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर महिला ने दो बच्चों के साथ जहर खा लिया है। शामली से बड़ी खबर।